अप्रू साधर जेसी क्रश्ण अप्रू साधर एक आप बहुत बहुत स्वागत है जा रहे हैं डेनिक राशी फल ये राशी फले 20 जुलाई 2022 बुदुवार का दिन है स्रावण महा के कुष्णपक्ष की सब्तमी ती थी है इस दिन शीतला सब्तमी का महा पर रहेगा रेवती नामक नक्षत्र होगा तथा मीन राशी में चंद्रमा बिराजित रहेंगे दिशास करके यात्रा औरंब कर सकते हैं हरा धनिया सूखा धनिया या फिर धने की डाल राहुकाल जो की दो पहर 12 बजी से शुरू हो करके एक बच के 30 मिन तक रहेगा राहुकाल के दोरान कोई भी शुबिया मंगलिक करिक्रम आपको संपन्न नहीं करना चाहिए हाला कि राहुकाल क निरनाई आप अपने क्षेत्र के पंचांग अत्वा केलेंडर के अनुसार कर सकते हैं क्योंकि राहुकाल कई छेत्रों में माना जाता है और कई छेत्रों में नहीं भी माना जाता है दैनिक ग्रह गोचर के दि हम बात करें तो ग्रहो के राजा सूरी देव जो की करक राशी इस देनिक ग्रह गोचर के अनुसार मेश मितुन सिंग तुला धनू कुंभ एवन मीन यह सात राशियां सबस्सेदिक भागिशाली रहेने वाली है देन इनके लिए प्रसिद्ध होगा धन लाप के सांसाथ का रिक्षित्र में उन्नती और प्रगती के भी उत्तम अउसर इनको प्राप्त हो सकते हैं कुल मिला करके इन्षात रासी वालों के लिए देन सबसे खास सावित होने वाला है अब हम आपको मेश से ले करके मीन सभी बारा राशी वालों का देनिक राशी फल बताने जा रहे हैं हमारे इस ग्यानवर्दग वीडियो को अंतित तक जरूर देखिएगा और अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी करिएगा तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेश राशी की आज का दिन अधिक तम समय आप अपने व्यक्तित को निखारने में व्यतीत करेंगे आत्म अवलोकन में व्यतीत होगा इसे आपको बहुत मानसिक शान्ती अनुभव होगी अर्थिक दृष्टी से दिन उपलब्धी कारक है धनलाब होगा रुका हुआ पैसा मिलेगा नए आमदानी के स्रोथ भी आपके बन सकते हैं उपाई के रूप में मसूर की डाल का दान किसे भी गरिब व्यक्ति को करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक एक होगा भागिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते हैं व्रशब रासी की अगर कहीं पूंजी निवेश या फिर नया काम करने का विचार कर रहे हैं तो आप योजना बद्ध तरीके से उसको संपन न करेंगे तो बहुत ही फाइदे नाम हासिल होंगे और उपाई के रूप में भैगवान शंकर जी के मंदिर में सफेद रंग का फूल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका ओरेंज होगा अब हम बात करते हैं मितुन राशी की धर्म और अध्यात्म के प्रती विश्वास आपके अंदर शांती और सकारत्मक उर्जा का संचार करेगा जीवन के प्रतियक पहलू पर सकारत्मक दरश्टिकोन रखना आपको बहतरीन उपलब्दी हासिल करवाएगा नया वाहन नई भूमी नया काम या कोई भी ऐसा कार्य आपको मिलने वाला है जो बहुत दिनों से प्रतिक्षारत था यानि जिसकी आप प्रतिक्षा कर रहे थे उपाई के रूप में घर से निकलते समय एक इलाईची खाना आपके लिए शुपलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका हारा होगा अब हम बात करते हैं करकराशी की घर में परिवर्तन की योजना बनेगी या फिर घर बदलने का विचार भी आप कर सकते हैं सकरात्मक विचार उसे आप भरपूर रहेंगे अगर प्रापर्टी या किसी अन्यमुद्दे को लेकर रिष्टेदारों के बीच गलत देस्ता से दूर हो जाएगी आपसी संबंद आपके पुना अच्छे हो जाएंगे उपाई के रूप में चावल का दान किसी भी जर्वत मन व्यक्ति को करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका लाल होग अब हम बात करते हैं सिंग रासी की पिछले कुछ समय चे चली आ रही और्थिक समस्याओं का निवारन होगा काफी समय से रुका हुआ पैसा भी आपको वापस मिल जाएगा घर का माहुल पाजटिव रहेगा अपनी पढ़ाई के प्रती बच्चों की पूर्ण एकागरता रहेगी दूसरों की समस्या में न उल्चे तो ही बहतर रहेगा पड़ोसियों के साथ किसी बात को ले करके कहा सुनी या वहचारिक मदभेद उत्पन हो सकते हैं किसी कर्मचारी की लापरवाही के कारण आपको परिशानी पैडा हो सकती है इसलिए प्रत्य कारियों में साउ किशाली रंग आपका जामूनी होगा अब हम बात करते हैं कन्याराशी की इस समय ग्रहों के इस्तिती बहतरीन उपलब्धियां आपको प्राप्त करने का योग बना रही है अब अपने अंदर अद्भूत उर्जा वा आत्मेश्वास महसूस करेंगे तथा कारिक्षमता में इजाफा होगा अपने मन मताबिक कारी करने से आपको रहत मिलेगी किसी किसी समय भाउकता और आलस्सी की वज़े से बनते बनते कामों में रुकावट आ सकती है इसलिए लापरवाही न बरते सभी कारियों को गंभीरता पुरवक आपको करना चाहिए उपाई के रूप में यदि आप भगवान विश्णु जी के मंदिर में केला चड़ाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं तुला राशी की कुछ लाबदायक संपर्क सूत्र माचार मिलने वाला है संतान की उन्नती तथा प्रगती होगी नए वाहन नई जंबेडारी आपको मिलने वाली है प्रापर्टी में भी आपको फाइडा हो सकता है उपाई के रूप में मीठा दही शंकर भगवान के मंदिर में दान करना आपके लिए शुफलदाई साबित ह आपका भागिशाली अंक साथ होगा भागिशाली रंग आपका आस्मानी होगा अब हम बात करते हैं वर्ष्ची क्रासी की बहारी गतिविधियों तथा मित्रों के सांथ संपर्कों को और अधिक मजबूत करने के लिए दिन उत्तम है भाग्या आपके लिए लापदायक पर रखने की आउशकता होगी और किसी व्यक्ति से यदि आप सोदेवाजी करते हैं लेंदेन करते हैं तो उसके बारे में चान बीन करना बहुत आवश्यक होगा वरना आप नुकसान में आ सकते हैं और उपाई के रूप में घर से निकलते समय गुड़ खाना आपके लिए पुची संबंधी कारियों में आपका समय विचित होगा किसी रिष्तिदार के साथ चलिया रही पुरानी समस्या का समाधान किसी के मद्यस्ता से हल हो जाएगा कुल मिला करके समय खुशनुमा रहेगा रिष्क प्रवत्ति के लोगों को जो है आज साउधानी बरतना और उपाई के रूप में यदि आप पीले रंग की कोई भी वस्तू का डान किसी भी गरीव या जर्वत्मन यक्ति को करेंगे तो आपका डेंड शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका आश्मानी होगा अब हम बात करते ही मकर राशी की धार्मिक वा अध्यात्मिक शेत्र में आपको फाइदा होगा आपका रुजान वहाँ पर जादा रहेगा आपको मनसिक वा शारीर ग्रूप से स्वस्त भी महसूस करेंगे कोई महत्वपूर्ण सूचना या समाचार मिलेगा जिसे मन आपका प्रसंद आज उसे पूरे करने का उचित समय है अपने गुस्से पर आपको नियंत्रन रखना बहुत आवश्यक होगा और उपाई के रूप में घर से निकलते समय लौंग इलाईची खाना आपके लिए शुपलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते ही कुम्पराशी की आज आपको महत्तु पूर्ण जिम्मेडारी भी आपको मिल सकती है धनलाभ के सान्थ साथ नए घर की सुब सूचना भी आपको प्राप्त हो सकती है पदोननती के सान्थ साथ आपको कोई ऐसा काम भी मिलेगा जिसका बहुत दिनों से आपको इंतजार था। अर्थी की सितियां बहतर हो जाएगी। कलात्मक क्रियाप कलापों में आपकी रुची रहेगी। अपने मन के मुटाबिक कारी करने से आपको सुकून और प्रसनता प्राप्त होगी। दूसरों पर विश्वास करने की बजाए अपनी अंतरात्मा के नरणय को आपको प्रात्मिकता देना चाहिए। आपको अबशी ही उचित मार्ग दरसन प्राप्त होगा। किसी दोस्त या रिस्तिदार का साथ आपके लिए बहुत ज़्यादा उपलब्धी कारक रहेगा। और उपाई के रूप में भगवान इस जी के मंदिर में यदि आप बादाम चड़ाएंगे तो आपका दिन शुपलदाई साबित होगा। आपका भागिशाली अंक दो होगा। भागिशाली रंग आपका बादामी होगा। अब हम बात करते हैं मीन राशी की। आपकी हिम्मत और साहस आज बहुत अधिक रहे और उपाई के रूप में घर के मंदिर में शहत चड़ाना आपके लिए शुपलदाई साबित होगा। आपका भागिशाली अंक चार होगा। भागिशाली रंग आपका नीला होगा। तो मित्रो या बारा राशी का देनिक राशी फल और उनको करने वाले उपाई तथा भ पूरे परिवार को साधर जैसी क्रश्ट के साधर धन्यवाद।